हेलो फ्रेंड्स मैं आपके दोस्त नायरा आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल हेल्थ इस वेल पर दोस्त आपने अकसर देखा होगा कि लड़कियां अपने चेहरे पर इंस्टेंट ग्लो को लाने के लिए अकसर ब्लीच का इस्तमाल करती है मार्किट के अंदर बहुत सारे वेराइटीज के ब्लीच उपलब्ध हैं कोई ब्लीच गूर्ड होती है तो किसी के अंदर अलोवेरा होता है कोई ब्लीच आकसी ब्लीच होती है तो कई ब्लीचों के अंदर फ्रूट के पार्टिकल्स माने जाते हैं लिकिन क्या आप जानते हैं कई बार अगर हम bleach का इस्तेमाल सही तरीके से नहीं करते हैं या फिर उसके powder और cream का ratio सही तरीके से नहीं बना पाते हैं तो उसे लगाने के बाद जब हम अब ब्लीच को चेहरे से साफ करते हैं तो हमारे चहरे पर बहुत ज्यादा जलन होनी शुरू हो जाती है और इसी वज़े से हमारा चहरा गोले की बजाए काफी ज्यादा लाल-लाल दिखाई देता है और हमारे चहरे पर रैशिस भी पढ़ जाते हैं आज मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसे आसान से तरीके जिनका इस्तेमाल करके आप ब्लीच से होने वाली जलन से निजातबा सकते हैं दोस्तों अगर आप ब्लीच लगा रहे हैं तो सबसे ज्यादा ज़रूरी है कि आप उसकी सही क्वांटिटी को मापें आप जो भी ब्लीच ला रहे हैं उसके अनदर एक पाओडर और एक क्रीम मिलती ही मिलती है और इसी के साथ साथ वो उसी क्रीम के अनदर या फिर उसी पैकेजिंग के अंदर आपको एक छोटा सा स्पून भी मिलता है अगर आपको सही proportion नहीं पता है तो आप क्रीम के 2 spoon और चुटकी भर bleaching powder को अच्छे तरीके से mix करिए और इसे तब तक mix करिए जब तक साला powder क्रीम के साथ dissolve ना हो जाए यानि कि घुलना जाए उसके बाद ही से अपने चहरे पर लगाएं अगर फिर भी आपके चहरे पर जलन होती है तो सबसे पहले अपने चहरे को ठंडे ठंडे ताजे पानी से धोएं ऐसा करने से जलन में काफी राहत मिलती है अपने चहरे पर बरफ से मसाज करें आप चाहें तो अपने चहरे पर नारियल के तेल से भी मसाज कर सकते हैं कुछ आसान से तरीके जो आपके चहरे पर bleach से होने वाली जलन को कम करने में आपकी मदद कर सकते हैं इन सारी बातों को ध्यान में रखे और इसी के साथ साथ जब भी bleach का इस्तेमाल करें तो सही proportion को भी ध्यान में रखे मेरी beauty और health से related वीडियो को देखने के लिए YouTube पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए तब तक के लिए मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजासत लेती हूँ